हलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल कैसे हैं आप मुझे उमीद है कि आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे तो आज मैंने थोड़ा सा क्लिप ले लिया है जो छवी का ऑनलाइन क्लास चल रहा था उसका अपर मुझे थोड़ा ज्यादा फोकस करना पड़ता है क्योंकि छोटी है प्रौपर तरीके से ये नहीं लिख पाती है और उपेज तो अपना देख लेता है उसका जो होता है वो अपना खुछ से कर लेता है पर छबी के लिए मुझे पूरा मतलब पूरा जब तक क्लास चलेगा तब तक मैं इसके पास ही बैठी रहती हूँ क्योंकि कुछ नहीं समझ में आई तो मैं समझा देती हूँ और अभी जो टाम है वो हो गया एवन इंग या निकि बजड़ा है चार या साड़ी-चार हो रहा होगा और रुपेज के सर भी आ गए हैं, वो पढ़ा रहे हैं रुपेज को, वो मैथ पढ़ा रहे हैं, मैथ के लिए मैंने इन्हें लगाया है कि फैंस आप सोच रहे होंगे कहा का टॉपिक कहा चला गई है, मैं आसमान में आप सभी को क्या दिखा रही हूँ तो यह बहुत सारी जो है चिडिया थी एक जुंड में देखिए और इतने अच्छे से ना काफी टाइम एक देड़ घंटे तक मतलब ऐसे ही यह सिर्फ मुझे लग रहा है इन्हें भी ठंड जादा लग रहा था तो यह गर्मी ले रही हैं, उड़कर और रेस भी कर रही अलो फ्रेंड्स राधी राधे और अभी देखिए साम का समय हो गया है और आज कल ज्यादा तर मैं साम का यह ब्लॉग जो है वह सूट कर पा रही हूं आपनों को रिजन पता ही है बच्चे पढ़ रहे हैं साम खजो क्लीनिंग होता है वह मैंने कर दिया है पर अभी मंदिर देखिए मुझे दिया जोड़ना है और साग लाई हूं साग जो है देखिए सू गया है मेथी है इसी की रेस्पी सोच रही हूं बना दूने तो कल इसका पराठा बनाऊंगी नई रेस्पी कल आपके साथ सेयर करूंगी कल संडे है तो सोच रही हूं कुछ नासने में नई संडे है तो कल मुझे बहुत ज्यादा काम करना होगा जैसा की बाथरूम क्लीन होता है वह संडे को ही मैं करती हूं संडे टू संडे क्लीन कर लेती हूं और अभी बच्चे डिमांड कर रहे है मैगी का रुपेस अभी यहां पर देखिए रुपेस हाई बोलो और यहां चव अभी तो अभी बच्ची तो अभी क्या बोल रहे है घुब इस निकल गया बाद क्या बोल रहे है अभी पच्चोख लिए नास्ते में मैंगी बनाओंगी रुपेस होड़ा पढ लेगा फिल जाएगा मैगी लेके आएगा तो बनाओंगी और फ्रेंड्स बहुत ज्यादा पढ़ रही है बहुत ठंड पढ़ रही है मैं क्या बता हूं मेरा बीस्तर से निकलने का एकदम मन ही नहीं कर रहा है अभी पहले बीन लेती हूं एक मिनट से ज्यादा मैं आप लोग से बाते कर चुकी हूं तो बीन लेती हूं वरना आपको पता एक वीडियो लंबा हो और मैत में बहुत जादा वीक है इसकी वज़े से मैंने टीचर लगाया है मैत इसका थोड़ा मतलब अच्छा हो जाए क्योंकि बड़े क्लास में जा रहा है और अब मैत इसका नहीं अच्छा होगा तो मतलब बहुत दिक्कत हो जाएगा आगे हाई स्कूल तक इसको तो इस और ये देखिए अभी जो है ना वो गोल गोल घूम के लन करती है इसका आदत है मैं डाठती हूँ पर इसको ऐसे ही लन होता है देखें डांस भी कर रही है ये ये वो ज्यादा मतलब कुछ भी उसको पढ़ने को दीजिए ना तो वो डांस कर करके याद करती है पर उसे मतलब लॉन हो ही जाता है तो अभी वो मुझे सारा सुना देगी तो फ्रेंट्स अभी आदा काम मैंने कर लिया है जज़ा की कपड़े भी फोल्ड हो गए मेरे और बच्चों के लिए मैगी काफी दिन से बच्चे बोल रहे थे मैंने सुचा कि चलो आप ऐसे मेरे ब्लॉग में मै तो चलिए आज आपको के साथ मैगी की रेस्प्र में सेयर करती हूं कि मैं कैसे मैगी बनाती हूं पर मैं मैगी बनाने वाली थी रुपेज को यूपी नूडर्स मिल गए वहां देखिए छबी जो है उसे फार्ड रहे पूरे पैकेट को यह रिखिए वह पुरा खोल दे र अब जब तेल गरम हो जाएगा तब मैं इसमें डाल दूंगी प्याज प्याज फ्राइब करूंगी तो पहले हो जाए तेल गरम मेरा और फ्रेंड्स यहां मैं पानी गरम कर लेति हूँ क्यूंकी इस समय ठंडी काफी ठंडी कड़ रहे है तो पानी अगरत रेग़े ना तो बच्चों को मैं मतलब देती रहोंगी लाइट रहे आना रहे पानी मुझे गरम मिलता रहेगा तो हमेशा मैं मतलब पानी एक जग हमेशा गरम करके रखती हूं और यह रोटी जो है ना वो मतलब कुत्ते की है तो अभी कुत्ता आया ने था इसलिए मैंने नहीं दिया अभी आएगा बाहर कालू तुसे दे दूंग और यहां देखिए आयल जो है वो गरम हो चुका है तो डालते हैं इसमें प्याज यह देखिए फ्रेंस प्याज जो है वो गोल्डन ब्राउन हो गया है तो मैंने इसमें टमाटर और मतल की दाने मैंने इसमें डाल दिये हैं इसे कवर कर दूंगी तब तक के लिए कि जब त तक कि टमाटर हो जाए तो अभी तेमाटर talk हो गया है इसे मैंने थोड़ा सा मिक्सผी कर लिया है और इस में मैं पानी डाल देती और इसमें एड़ करूंगी फिर इसका जो लीड है उसे में लगा के छोड़ दूंगी कि मैगी सॉफ्ट हो जाए तो यहां देखे मैगी सॉफ्ट हो गई है मैंने गैस आफ कर दिया है तो इतना यम्मी यम्मी निख रहा है ना ये दे देते हैं बच्चों को खाने के लिए औ और चबी रुपेश इंतजार कर रहे हैं मैगी का अजो रुपेश चबी मैगी बन गया है मैगी बन गया है खाली जी हम लोग के साथ मैगी तो अभी मैं बच्चों को सर्व कर देती हूं तो आइए फ्रेंड्स खालीजे मैगी रोटी आप हसेंगे मेरे बच्चे मैगी रोटी खाते हैं उन्हें बहुत ज्यादा पसंद है मैगी के साथ जो है रोटी और चावल तो वह देखिए मैगी और रोटी दोनों खालेंगे यहां चबी की थाली लग गई यहां मेरी सॉर यह थाली यह रोटी 11 जात लिया है तो यह थाली झाली तो थाली आपने ठाली लेके जाओ तुम दोनों यहां है की थाली मिलेगी और रोटी-टो का difika अतले बनों बार परिछेंड लेगे हैं- तो यह थाली फाली कि मैगी बच्चा है को मैं यहां पर दिखी जो बच्चा है कि मैं खाऊंगी बच्चों को देने को ऐसे और मैं रोटी नहीं खाती हूं पर मेरे बच्चों को पता नहीं कहां से मतलब उन्हें रोटी के साथ मैगी के साथ रोटी या चावल चाहिए तो रोटी तो था रोटी म खाली कर दिया है और नहीं कुछ भी नहीं जाओ अंदर जाओ तो चलिए फ्रेंड मैं भी खालेती हूं उसके बाद से फिर इनर की तयारी करनी अभी बाहर आप देख सकते हो अंधेरा हो रहा है और मुझे अभी लाइट भी जलाना है तो बाहर का तो चलिए अभी पहले खाल देती हूं मैं तो फ्रेंड्स मेरा वीडियो कैसा लगा अच्छा लगा होगा तो प्लीस मुझे सपोर्ट करिए आप लोग मुझे सपोर्ट बिल्कुल नहीं कर रहा हैँ मेरा साथ आप सब लोग छोड़ दीर तो मुरा जादा सपोर्ट करिए मेरे चैनल पर अगर आप नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजी वेल आइकन भी प्रेस कर दीजी जिससे कि मैं जो भी न्यूँ वीडियो बना उसके नॉटिफिकेशन आपको मिलते रहें आप लोग बिल्कुल सपोर्ट नहीं कर दा है फ्रेंड्स और वोग के सपोर्ट की भी न कुछ नहीं कर पाऊंगी बट आप लोग ध्यान ही नहीं दे रहे हैं तो प्लीज थोड़ा ध्यान हमारे उपर भी दीजीए जैसे आपने बड़े हुटूबर को दिया था प्लीज मुझे सपोर्ट करिए उन लोग की जैसे हमारे भी ब्लॉग होते हैं वो लोग जो दिखाते हैं वही चीज़ मैं भी दिखाती हूं तो प्लीज ज़्यादा ज़्यादा आपको सपोर्ट किया करें और इस ब्लॉग को मैं यहीं पे समाथ करती हूं खा लेती हूं लेगी So, bye-bye friends